Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। सुप्रीम कोर्ट में नीट व जेई Postpone के अलावा NEET exam centre के रिगार्डिंग एक और केस चल रहा है, जिसमें ये मांग की गई है कि जो स्टूडेंट एब्रोड में हैं और नीट 2020 का एग्ज़ाम देना चाहते हैं उनके लिए या तो एब्रोड में exam centre का अरेंजमेंट किया जाए या फिर एग्ज़ाम को ऑनलाइन मोड में कंडक्ट करवाया जाए या फिर सिचुएशन कंट्रोल होने तक NEET Exam को Postpone किया जाए, क्योंकि इस कंडीशन में उनका इंडिया आना मुश्किल है। सुप्रीम कोर्ट ने NTA से इसके बारे में जवाब मांगा था। जवाब में NTA ने कहा है कि NEet Exam online mode में कंडक्ट नहीं करवा सकते और इंडिया से बाहर परीक्षा सेंटर रखना संभव नहीं है। फ्राइडे को सुप्रीम कोर्ट में इसकी हियरिंग हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो स्टूडेंट एब्रोड से नीट 2020 का एग्जाम देना चाहते हैं उनके लिए वंदे भारत फ्लाइट अवेलेबल है। स्टूडेंट के पेरेंट्स का कहना है कि अभी इंटरनेशनल ट्रेवलिंग पर बैन है और कोविड नाइन्टीन के चलते ट्रेवल करना रिस्क है और इंडिया में आने के बाद उनको क्वारंटाइन रहना होता है। अभी इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने नेक्स्ट हियरिंग नेक्स्ट फ्राइडे को दी है। तो दोस्तों, ये एक छोटी सी अपडेट थी जो नीट के एब्रोड exam centre के रिलेटेड थी। देखते हैं नेक्स्ट फ्राइडे को इसका क्या डिसीजन रहता है। जैसे ही कोई इसके बारे में अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।